सेमसंग गलेक्सी एफ फोर्टीवन फानली दोस्तों आज यह स्मार्टफोन लॉंच हो जुगा है और इसका बेस्ट वेरियंट जो की 6GB रैम और 64GB इंटरनल श्टोरेज के साथ आता है उसकी प्राइज रखी गई है सतर हजार रुपए और अगर आप इसको खहिदना चाहते हैं तो फिलिप कार्ट की जो बिग विडियंडेज सेल स्टार्ट हो रही है सोल अक्टूबर से उसमें आप इसको खहिद पाएंगे आसाथ में आपको 15 रुपए का इंस्टेंट डिसकाउंट मिल जाएगा है कार्ट यूज करने पर लेकिन दोस्तों क्या आपको यह स्मार्टफों खहिदना चाहिए क्योंकि जो सारे आपको मिल जाएंगे देखने के लिए आप किसी वेबसाइट पर जाकर उसको देख सकते इसमें क्या कौन-कौन से होने वाले हैं लेकिन मैं आज आपको वह पांच वीडियो में तो इस वीडियो में अंतक जरूर बने रहे हैं है लो दोस्तों मैं पादर जलान और आप देख रहे हैं बेस्ट वर्सेस टॉप तो मैं इधर दोरों की बात बिल्कुल नहीं करूंगा और इसमें जो में में डिश एडवांटेज है बिल्कुल डारेट उसी प उसी तरह की देखने मिलेगी ऑगर मलटिटाशिंग करते हैं जैसे की अगर PUBG किलते हैं इसमें आपको देखने को मिल सकता है तो पिसके क्लिए काफी चिप्सेत नहीं माना-जाता है सैमसंग का अगर आपको इसमें Qualcomm Snapdragon 720G वाला चिपसेट या फिर Mediatek का G95 वाला चिपसेट यूज़ किया ज़्यादा तो ज्यादा अच्छा बेतर अप्शन हो सकता था आपके लिए तो यहां पर चिपसेट थोर सा लो क्वाल्टिक है और इसका सब्सक्राइब कॉन्स इसका पॉफिमेंसी होने वाला है बात करें अगर इसकेंड डिसडवांटेज की तो आपको इसमें बैटरी तो 6000 एमेज की मिल जाती है जो कि पूरे दिन आपका आराम से चल जाती है लेकिन आपको इसमें चार्जिंग स्पीड जो है वो 15 वाट की ही देखने को मिलेगी तो चार्जिंग टाइम में काफी जाता है तो यहां पर चार्जिंग स्पीड काफी कम है आपको क्या लगता है दोस्तों इसकी चार्जिंग स्पीड कितनी होना चाहिए वह आपने चेक्वेंड बॉक में जरू बताइएगा मेरे ख्याल से इसका एक यह भी सेगेंड कॉंस है जो कि इसको एक गी तो इसमें आपको कैमरा तो 64 element का में ४िक्सल का मैं कामेरा 8不能 लिए अल्टर वाइड मिल जाता है पर्लोन फ County के लीए 32 puntos का सेल्फी वाला के मिल जाता था है लेकिन यहां पर आपको सांसन्मिंग सेंसर देखना है में केमड में तो क्वाइस जो है इमेच की उतनी अच् तो काफी अच्छा option हो सकता था यहां पर लेकिन आपको जो Samsung का sensor है तो quality उसकी थोड़ी सी अच्छी नहीं आती है तो ये भी इसका एक बड़ा cons है बात करें अगर इसके चौथे cons की तो यहां पर आपको AMOLED का Full HD Plus का regulation वाला display देखने को मिल जाता है जो कि 6.4 इंच का है काफी अच्छा display है, display में कोई problem नहीं है लेकिन problem है इसके जो protection है उसमें आपको इसमें कोर्णिंगा Gorilla Glass 3 का protection दिया आता है जो कि यहां पर कम से हम Gorilla Glass 5 का protection मिलना चाहिए क्योंकि mobile हर समय हाथ में राते हैं कभी भी हाथ में चूट जाता है गिर जाता है तो जो Gorilla Glass 5 है वह काफी हर्ट तक protect करता है mobile को तो यहां पर protection भी कम की गई है और Gorilla Glass 5 का protection आपको इसमें देखने को नहीं मिलता तो यह भी एक बड़ा पॉन्स है सैंसंग के galaxy f41 में बात करेंगे इसके फिप्ट कॉन्स की तो इसके सारे एस्पेक्स करीक्रीट बिल्कुल सिमलर है सैंसंग के galaxy m31 से काफी कुछ मिलता जूलता है और किवल आपको camera module जो है सैंसंग के galaxy m31 में आपको 4 camera का सेटफ मिलता है जबकि यहाँ पर आपको triple camera slot दिया गया है तो यहाँ पर डाउंग्रेड ही किया गया है galaxy m31 से लेकिन आपको प्राइज जो है galaxy m31 से ज्यादा रखी गई है और इसकी base variant की प्राइज प्राइज 17,000 पर है तो यहाँ पर base variant की प्राइज जो है कम से कम 15,000 पर चाहिए थी यह 2000 पर कम से कम ज्यादा प्राइज है यह भी इसका एक बड़ा concept तो दोस्तों यह थे इसके मिन मिन कॉंस बागी सारे फीचर इसमें काफी अच्छे हैं रियर में आपको fingerprint sensor देखने को मिलता है सारे sensor इसमें मिल जाते है type-c का port मिल जाता है यह आप external SD card से इसके 512 अभी तक इसके storage को बढ़ा भी सकते हैं 3.5 mm का jack भी इसमें मिल ली जाता है तो यह थे दोस्तों Galaxy F41 के advantages और disadvantages अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो वीडियो को like जरू किजे और चैनल को subscribe नहीं कि अभी तक तो जरू कर लीज stop चैनल दोस्तों